नमस्कार दोस्तों, मेरे इस चैनल में आप सभी का पुनः स्वागत है। दोस्तों, बोर्ड परीक्षा नज़दीक है और मैं जानता हूँ कि आप सभी को अच्छे अंक पाने की चिंता बनी हुई होगी। तो मैं आज आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा जिससे आप बोर्ड परीक्षा में अच्छे अंक कम समय में प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला और महत्वपूर्ण चीज़ है समय। आप सभी जानते हैं कि बोर्ड परीक्षा के लिए अभी बहुत ही कम समय बाकी रह गया है और इतने कम समय में हम पूरे सब्जेक्ट के, पूरे अध्याय के, पूरे क्वेश्चन की तैयारी तो नहीं कर सकते। तो इसके लिए आपको करना क्या है, हर अध्याय से आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करने हैं और आप ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पिछले साल के या उसके पिछले साल के, उसके पिछले साल के क्वेश्चन पेपर के द्वारा आप निर्धारित कर सकते हैं, या बाज़ार में बहुत सारे प्रादर्श प्रश्न पत्र आते हैं, उनकी सहायता से भी आप इम्पोर्टेंट क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप कम समय में बहुत सारे क्वेश्चन की तैयारी कर पाएंगे।
और एक बात, आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन तैयार करते समय ब्लूप्रिंट का विशेष ध्यान देना है। आप सभी जानते हैं कि प्रत्येक बोर्ड के द्वारा सभी विषय के लिए एक ब्लूप्रिंट निर्धारित किया जाता है और बोर्ड परीक्षा में भी उसी ब्लूप्रिंट के आधार पर ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप इम्पोर्टेंट क्वेश्चन तैयार करते समय ब्लूप्रिंट का विशेष ध्यान रखें। जिस अध्याय से छः नंबर के प्रश्न पूछे जाने वाले हैं तो उस अध्याय से केवल छः नंबर वाले ही प्रश्नों को सेलेक्ट करें और उसे ही तैयार करें। इससे आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन तैयार करने में बहुत ही आसानी होगी। तो ब्लूप्रिंट का विशेष ध्यान रखें।
अभी आपके पास एक एक मिनट बहुत कीमती है। आपको समय बहुत बचाना है। बचाना है कहने का मतलब इस समय को आपको पढ़ाई में देना है। तो कम से कम अभी आपका exam होते तक आपको कुछ चीज़ों पर प्रतिबंध लगाना पड़ेगा। जैसा आप जानते हैं कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो आपको अच्छे अंक पाने के लिए अभी कुछ समय के लिए मोबाइल देखना, टीवी देखना, घूमना फिरना आदि चीज़ों को रोकना पड़ेगा। आपका पूरा ध्यान जो है पढ़ाई पर केंद्रित होना चाहिए ताकि आप अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। उसके बाद आप गर्मी छुट्टी में जितना घूमे फिरे, मोबाइल देखे, टीवी देखे, आपको कोई रोकने टोकने वाला नहीं होगा। तो सबसे पहला चीज़ है समय, इसका विशेष ध्यान रखें। दूसरा चीज़ है लक्ष्य निर्धारित करना। आपको हर दिन कितने घंटे पढ़ना है ये तो निर्धारित करना ही है, साथ ही साथ कितने अध्याय आपको एक दिन में कंप्लीट करना है ये पूरी तरीके से निर्धारित करना पड़ेगा। और जब तक आपने जैसे दो अध्याय आज एक दिन में कंप्लीट करना है ये निर्धारित किया है, तो जब तक वो कंप्लीट ना हो जाए, चाहे आपको एक घंटा लगे, दो घंटा लगे, तीन घंटा लगे, आपको उठना नहीं है। इसके लिए जैसे भीष्म जी ने प्रतिज्ञा ली थी, वैसे ही आपको भीष्म प्रतिज्ञा लेनी पड़ेगी कि जब तक ये दो चैप्टर मैं याद नहीं कर लूँ तब तक मैं बिल्कुल उठूँगा ही नहीं। तो ऐसे ही आपको लक्ष्य निर्धारित करना पड़ेगा और उस लक्ष्य को पूरा करने के बाद ही उस दिन उठना पड़ेगा, तब जाके आप बोर्ड परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं।
तीसरी महत्वपूर्ण बिंदु है एकाग्रता।
आप जानते हैं कि लगातार चार पाँच घंटे पढ़ाई करने के लिए बैठने से मन जो है ऊबने लगता है, नींद आने लगती है, हमारी एकाग्रता जो है भंग होने लगती है। तो इसके लिए आपको करना क्या है? इसके लिए आपको लगातार चार घंटा पाँच घंटा पढ़ाई नहीं करना है। आप डेढ़ या दो घंटे बाद जब आपका मन ऊबने लगे तो आप छोटा छोटा ब्रेक ले सकते हैं। दस मिनट पंद्रह मिनट का विश्राम ले लें, उसके बाद मन ठीक लगे, आप अपने आप को फ्रेश महसूस करने लगे, उसके बाद पुनः फिर एक डेढ़ घंटे के लिए बैठ जाइए। ऐसा करने से आपका मन एकाग्र रहेगा और जो आप पढ़ाई किए हैं वो आपको याद भी रहेगा।
परीक्षा के एक दिन पहले आपको केवल रिवीजन का काम करना है। आपने जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार किए थे, जितने भी याद किए हैं, उसे पूरा रिवीजन करना है। शुरू से लेकर लास्ट तक जितने भी क्वेश्चन आपने तैयार किए हैं उसको पूरा रिवीजन करना है, ताकि कल आप जब एग्ज़ाम हॉल में जाएं तो आप किसी भी प्रश्न को भूलें ना। इसके लिए रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो हो सकता है आप भूल जाएं, इसलिए आपको रिवीजन करना बहुत ही आवश्यक है। इसके बाद मैं कुछ आपको महत्वपूर्ण चीज़ें बता देना चाहता हूँ जिसको आपको बोर्ड परीक्षा में विशेष ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले तो आपको खान पान का विशेष ध्यान रखना है कि परीक्षा के चलते तक आपको बाहर की चीज़ें नहीं खानी है, तली भुनी चीज़ें नहीं खानी है, मतलब अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना है। कई बच्चों का स्वास्थ्य खराब हो जाने से उनका पेपर बिगड़ जाता है, इसलिए स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आप अपना एडमिट कार्ड संभाल कर रखें, क्योंकि आपका एडमिट कार्ड का होना बहुत आवश्यक है, इसलिए एडमिट कार्ड संभाल कर रखें। परीक्षा सेंटर में परीक्षा शुरू होने से आधा घंटा पहले ही पहुंच जाएं, ताकि आपको कोई हड़बड़ी ना हो। आपको हर परीक्षा में अनिवार्य रूप से रिस्ट वॉच, है ना, हाथ घड़ी ले जाना बहुत ज़रूरी है।
अब मैं आपको परीक्षा के दिन के कुछ महत्वपूर्ण बातें बताता हूँ कि जैसे ही हम परीक्षा हॉल में पहुँचते हैं और हमारे सामने क्वेश्चन पेपर दिया जाता है तो सबसे पहले हमको करना क्या है। सबसे पहले उस प्रश्न पत्र में कुछ निर्देश दिए होते हैं, उन निर्देशों को अच्छी तरीके से हमको पढ़ना है और समझना है कि कौन सा प्रश्न कितने नंबर का है, किन किन प्रश्नों में अन्य विकल्प दिए हुए हैं, ये सबको पढ़ के अच्छे से समझना है। प्रश्नों को लिखते समय ये बात आप बिल्कुल ध्यान में रखें कि हर प्रश्न की एक शब्द सीमा निर्धारित रहती है। जैसे दो नंबर वाला प्रश्न है तो आपको दो से तीन लाइन में उसका उत्तर लिखना है। अगर आप उससे ज़्यादा लिखते हैं, एक पेज दो पेज लिखते हैं, तो वो दो नंबर का प्रश्न है तो उसमें आपको तीन नंबर या चार नंबर तो नहीं दिया जा सकता। आप चाहे पाँच पेज लिखें, दस पेज लिखें, आपको केवल दो नंबर ही मिलेगा। इसलिए आप छोटे प्रश्नों को ज़्यादा लंबा लिखने का प्रयास ना करें। शॉर्ट एंड स्वीट जिसको कहा जाता है, छोटा हो और सारगर्भित हो, ऐसा उत्तर लिखने का प्रयास करें। अगर आप दो दो नंबर के प्रश्नों को बड़े बड़े उत्तर लिखते जाएंगे तो हो सकता है कि बाद के प्रश्नों के लिए आपके पास समय ना बचे। इसलिए आपको शब्द सीमा का विशेष ध्यान रखना है। सभी प्रश्नों को अच्छी तरीके से पढ़ने के बाद आपको सबसे पहले ऐसे प्रश्नों के उत्तर देने हैं जो आपको सबसे अच्छे आते हों। इससे होता क्या है, आपने सुना होगा first impression is last impression. मतलब आप जब पहला प्रश्न बहुत अच्छे से लिखते हैं
तो पहला ही उत्तर पढ़कर उसे ऐसा लगता है कि ये बच्चा जानकार है। और कभी-कभी कुछ उत्तर में उसको जहाँ पर दो नंबर देना है वहाँ पर वो तीन नंबर या चार नंबर दे देता है, क्योंकि उसको लगता है कि ये बच्चा जानकार है। तो इस प्रकार से आपका जो पहला प्रभाव है वो अच्छा होना चाहिए। इसलिए जो क्वेश्चन का उत्तर आप सबसे अच्छा जानते हैं उसे पहले लिखने का प्रयास करें। इसी क्रम में जो थोड़ा कम जानते हैं उसको बीच में लिखने का प्रयास करें। और कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनके उत्तर आपको नहीं पता, तो क्या करना है, उसे छोड़ देना है? जी नहीं, आपको छोड़ना नहीं है, उसे भी बनाने का प्रयास करना है। कुछ देर अगर आप शांत होकर सोचने का प्रयास करेंगे तो हो सकता है उसका उत्तर आपको पता चल जाए। उसके बारे में आप कुछ भी जानकारी जानते होंगे, जैसे प्रधानमंत्री से संबंधित प्रश्न पूछा गया है मान लो, तो आप प्रधानमंत्री का नाम ही लिख कर आ जाएंगे तो उसमें भी आपको कुछ नंबर मिल ही जाएंगे। तो ऐसे ही उससे संबंधित आप जितना भी जानते हैं उसे लिखने का प्रयास करें। कोई भी प्रश्न खाली ना छोड़ें, क्योंकि खाली छोड़ेंगे उसमें तो आपको नंबर मिलने वाला नहीं है। लेकिन आप उससे संबंधित अगर कोई भी बात लिखते हैं तो हो सकता है मूल्यांकनकर्ता आप उस पर कुछ अंक दे दे, इससे आपका जो नंबर है वो बढ़ जाएगा और आपको अच्छे अंक प्राप्त होंगे।
कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपने जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन तैयार किए थे वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पेपर में ना आया हो और आपका पेपर उतना अच्छा नहीं बना हो जितना आपने सोचा था। तो आपको घबराना नहीं है और उस बात की चिंता आपको नहीं करनी है, क्योंकि एक दो दिन बाद आपके दूसरे सब्जेक्ट की पेपर होने वाला है। अगर आप इसकी चिंता करते रहेंगे तो आपका दूसरा जो पेपर है वो भी गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए जो हो गया सो हो गया, उसको वहीं पर छोड़ देना है और आपको अगले पेपर की तैयारी में जुट जाना है और ये प्रयास करना है कि जितने नंबर इस सब्जेक्ट में कम हो रहे हैं उतने नंबर मैं दूसरे सब्जेक्ट में अधिक ले आऊँ। तो इसके लिए और ज़्यादा मेहनत से आपको प्रयास करना है, आपको चिंता नहीं करना है और अधिक मेहनत करना है।
तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आप सभी मेरे इस टिप्स को अमल में लाने का प्रयास करेंगे और मैं आप सभी को पहले से बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूँ कि आप बिल्कुल बोर्ड परीक्षा में अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होइए। तो ऑल द बेस्ट, सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं।